नमस्कार दोस्तों, अगर आपको भी पैसों की ज़रूरत पड़ गई है और आप भी लोन लेना चाहते हैं लेकिन आपको कहीं से भी लोन नहीं मिल रहा है, आप इधर उधर भटक रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं, तो आपको टेंशन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इस वीडियो में आप सभी लोगों को top five best loan applications के बारे में बताने वाला हूं, जिनसे ज़रूरत पड़ने पे आप दस हज़ार रुपये से लेकर एक डेढ़ लाख रुपए तक का लोन बेहद आसानी से घर बैठे ही ले सकते हैं, वो भी सिर्फ और सिर्फ अपने आधार कार्ड और पैन कार्ड की सहायता से। जी हाँ, आपको और कोई डॉक्यूमेंट देने की जरूरत नहीं है, विदाउट इनकम प्रूफ और विदाउट CIBIL Score. और आप लोगों को बता दूं कि मेरी बताई हुई एप्लीकेशन से आपको लोन लेने के बहुत सारे फायदे हैं और कोई नुकसान भी नहीं है। जैसे कि सबसे बड़ा फायदा कि जो मैं एप्लीकेशन आपको बताऊंगा वो सारी की सारी आरबीआई रजिस्टर्ड होंगी, आरबीआई अप्रूव्ड होंगी, और वो एप्लीकेशन या तो खुद ब खुद एनबीएफसी होंगी या फिर किसी ना किसी एनबीएफसी से लिंक होंगी। मतलब इनसे आपको बाद में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी कि आपके पास ना ही तो कोई फेक कॉल्स आएंगी और जो इंटरेस्ट रेट बताया जाएगा वही इंटरेस्ट रेट आपसे लिया जाएगा, मतलब कि यहाँ आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। तो चलिए फटाफट शुरू कर देते हैं आज की इस वीडियो को और आप लोगों को सारी की सारी बेस्ट लोन एप्लीकेशंस के बारे में पूरी जानकारी दे देते हैं। तो सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में प्ले स्टोर ओपन कर लेना है। अब मैं बात करने वाला हूं हमारी लिस्ट के पहले लोन एप्लीकेशन के बारे में। जी हाँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं जो हमारी लिस्ट का पहला लोन एप्लीकेशन है वो है प्रेफर लोन। जी हाँ, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर आ, मैंने इस एप्लीकेशन को ओपन कर लिया है। एप्लीकेशन का नाम क्या है, ध्यान से सुनिए, प्रेफर गेट instant loan, ठीक है ना, मतलब कि नाम से ही पता चल रहा है भैया instant loan application है, ठीक है। बात करें इसके रिव्यूज़ की तो 4.3 स्टार की तो हमें रेटिंग है, जो कि मार्केट के हिसाब से काफ़ी अच्छी खासी रेटिंग मानी जाती है। और बात करें रिव्यूज़ की तो तैंतीस हज़ार यहाँ पर पॉजिटिव रिव्यूज़ हैं। अब बात करें डाउनलोड्स की तो यहाँ पर 10 लाख प्लस डाउनलोड्स हैं। तो कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि मार्केट में नया है, लेकिन पर्सनली यूज़ किया हुआ एप्लीकेशन है, तो मेरी नज़र में ये अच्छा एप्लीकेशन है। टेंशन मतलब पूरी की पूरी जानकारी देता हूँ आप लोगों को, ठीक है। नीचे की तरफ आना है। अब हमें यहाँ पर ऑप्शन मिलता है अबाउट दिस ऐप का, तो हमें सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करते ही आप लोग यहाँ पर देख सकते हो ये किस तरीके का एप्लीकेशन है। About this app, Prefer credit app provides instant loan to the unbanked people in India. मतलब कि भैया जिन लो, आ, लोगों के पास इंडिया में पैसे कमी है उन्हें ये instant loan प्रोवाइड कराता है, देता है। समझ आ गया आप लोगों को। अब बात कर लेते हैं, यहाँ पर आप देखिए with Prefer we can we give you instant personal loan up to three lakh. मतलब कि यहाँ पर प्रेफर लोन एप्लीकेशन से आप तीन लाख रुपए तक का instant loan ले सकते हैं। समझ आ गया आप लोगों को। अब यहाँ पर आप देखिए थ्री इजी स्टेप्स हैं, ठीक है ना, verify document, easy repayment facility. अब यहाँ पर कुछ हाईलाइट्स हैं, मतलब कि इनकी कुछ खूबियां हैं, वो ध्यान से सुनिए कि इस एप्लीकेशन से आप यहाँ पर पच्चीस हज़ार रुपये से लेकर तीन लाख रुपए तक का लोन ले सकते हैं। जी हाँ, स्टार्टिंग में भी आप लोगों को बता दिया, इस यानी प्रेफर एप्लीकेशन से आप मिनिमम पच्चीस हज़ार रुपये से लेकर तीन लाख रुपए तक का लोन बेहद आसानी से ले सकते हैं। और बात करें टेन्योर की, यानी वापस कितने महीनों में करना हमें, तो छः महीने से लेकर छत्तीस महीनों तक, यानी छः महीने से लेकर तीन साल तक हमें टाइम मिलता है लोन वापस करने का, ठीक है ना। अब यहाँ पर इंटरेस्ट रेट यानी ब्याज कितना है, Eighteen percent to thirty six percent per annum, यानी एक साल का ब्याज 18 परसेंट से लेके 36 परसेंट तक है, जो कि मेरी नज़र में और इंस्टेंट पर्सनल लोन एप्लीकेशन से थोड़ा सा कम है, ठीक है। Processing fees three percent to five percent, जो कि यही चुभती है, यही थोड़ी ज़्यादा लगती है, टेंशन मतलब, ठीक है। अब यहाँ पर मान लीजिए मैं आपको दिखा देता हूँ, लेट्स से कि आप, आ, हम यहाँ से एक हज़ार रुपये का लोन ले रहे हैं, इंटरेस्ट रेट हमारा होगा 24 परसेंट पर एनम बारह महीनों के लिए, ठीक है। मतलब कि एक लाख रुपए हम यहाँ से लोन ले रहे हैं चौबीस परसेंट पे एक साल के लिए, ठीक है। अब यहाँ पर आप देखिए, अगर आप एक लाख का लोन लोगे दो हज़ार रुपये आपको प्रोसेसिंग फीस देनी पड़ेगी, इंटरेस्ट यहाँ पर चौबीस हज़ार रुपये आ जाएगा। Total amount repaid after a year, मतलब एक साल बाद हमें यहाँ पर एक लाख छब्बीस हज़ार रुपये वापस करने हैं। समझ आ गया? मतलब आप अगर प्रेफर लोन एप्लीकेशन से एक साल के लिए लोन लेते हो तो आपको एक साल बाद एक लाख छब्बीस हज़ार रुपये रीपेमेंट करनी पड़ेगी, वापस करनी पड़ेगी। मतलब कुल मिला के मोटा मोटा ट्वेंटी सिक्स परसेंट का पर एनम का इंटरेस्ट हमें यहाँ पर लग चुका है, ठीक है ना। मतलब मंथली दो ढाई परसेंट का, ठीक है। समझ आ गया? तो प्रेफर लोन एप्लीकेशन के बारे में मैंने आपको सब कुछ बिल्कुल अच्छे तरीके से समझा दिया है। तो अब बात कर लेते हैं अपनी लिस्ट के दूसरे लोन एप्लीकेशन के बारे में, जिसका नाम है क्रेडिट बी। जी हाँ, आप देख सकते हैं क्रेडिट बी, जो कि भैया काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर लोन एप्लीकेशन है। यहाँ पर आप देख सकते हैं easy personal loan credit B application का नाम है। बात करें रिव्यूज़ की, रेटिंग की, तो यहाँ पर 4.5 स्टार की रेटिंग है। और बात करें रिव्यू की तो यहाँ पर 13 लाख प्लस रिव्यूज़ हैं, जो कि 13 लाख एक काफ़ी अच्छा खासा नंबर है, ठीक है ना। बात कर लेते हैं डाउनलोड्स की, तो यहाँ पर 5 करोड़ प्लस डाउनलोड्स हैं, जो कि भैया आपको पता ही है 5 करोड़ कितना बड़ा नंबर होता है, ठीक है ना। 5 करोड़ लोगों का विश्वास है यहाँ से, ठीक है, इस एप्लीकेशन पे। अब नीचे की तरफ आ जाते हैं अबाउट दिस ऐप पे, तो सिंपली हम अबाउट दिस ऐप पे क्लिक कर देते हैं। अबाउट दिस ऐप पे क्लिक करने के बाद किस तरीके का एप्लीकेशन है, easy personal loan at a single click get instant loans at low interest. मतलब कि यहाँ पर हमें सिंगल क्लिक में, मतलब कि कुल मिला के ये बोलना चाहता है कि बहुत जल्दी हमें यहाँ पर ईजी इंस्टेंट पर्सनल लोन मिल जाते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर आप देखिए, और इसकी खूबियों की बात करते हैं। लोन ऑफरिंग यहाँ पर मैं आपको कुछ बता देता हूँ, इसकी आप कह सकते हैं ना कि हाईलाइट्स, खूबियाँ इसकी बता देता हूँ। तो यहाँ पर आप देखिए हज़ार रुपये से लेकर पाँच लाख रुपए तक का आपको यहाँ पर लोन मिल जाएगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि क्रेडिट बी एप्लीकेशन से आपको एक हज़ार रुपये से लेकर पाँच लाख रुपए तक का लोन मिल जाएगा। इंटरेस्ट रेट की बात करें तो seventeen percent to nine twenty nine point nine five percent per annum, यानी एक साल का सत्रह परसेंट से लेकर उनतीस पॉइंट नाइन फाइव परसेंट का इंटरेस्ट आपको यहाँ पर देना पड़ सकता है। टेनवर की बात करें यानी वापस कितने दिनों में करना है, तो यहाँ पर तीन महीने से मिनिमम लेके छत्तीस महीने मैक्सिमम, यानी तीन महीने से लेकर तीन साल तक, जी हाँ छत्तीस महीने नहीं तीन साल तक हम यहाँ पर वापस कर सकते हैं। एपीआर यानी एनुअल परसेंटेज रेट है वो है यहाँ पर zero percent to seventy seventy percent, low transaction fees और quick loans and EMI यहाँ पर अवेलेबल है, ठीक है ना। अब यहाँ पर फीचर वगैरह मैंने आपको बता दिए। अब यहाँ पर मैं बात कर लेता हूँ भैया जिसकी हमें आ, आप कह सकते हैं ना इंतजार है आप सभी लोगों को कि अगर आप यहाँ से लोन आ, लेते हो तो आपको कैसे क्या भरना पड़ेगा, क्या सिस्टम बैठेगा, वो आपको अच्छे समझा देता हूँ। Example personal loan for salaried individual, अगर हम यहाँ से पचास हज़ार रुपये का लोन लेते हैं एक साल के लिए तो हम यहाँ पर इंटरेस्ट बीस परसेंट पर एनम यानी पचास हज़ार का हम लोन लेंगे तो बीस परसेंट हमें ब्याज देना पड़ेगा। प्रोसेसिंग फीस बारह सौ पचास यानी टू पॉइंट फाइव परसेंट की प्रोसेसिंग फीस देनी पड़ेगी।
ऑन बोर्ड फीस यहाँ पर दो सौ रुपये लगेगी, जीएसटी यहाँ पर दो सौ इकसठ लगेगी, टोटल इंटरेस्ट पचपन सौ अस्सी रुपये लगेंगे, ई एम आई छियालीस सौ बत्तीस रुपये बनेगी, A P R twenty six point nine two percent बनेगा। अमाउंट डिसबर्स्ड यानी अगर हम यहाँ से पचास हज़ार रुपये का लोन लेते हैं तो हमारे बैंक अकाउंट में अड़तालीस हज़ार दो सौ नवासी रुपये आएंगे। और टोटल रीपेमेंट यानी टोटल वापस कितने करने हैं, पचपन हज़ार पाँच सौ अस्सी। तो ध्यान से सुनिए, अगर हम क्रेडिट बीट से पचास हज़ार रुपये का लोन लेते हैं कितने महीनों के लिए, एक साल के लिए यानी बारह महीनों के लिए, तो हमें यहाँ पर एक साल बाद पचपन हज़ार पाँच सौ अस्सी रुपये वापस करने पड़ेंगे और हमारे बैंक अकाउंट में अड़तालीस हज़ार दो सौ नवासी रुपये आएंगे, ठीक है ना। तो मैंने यहाँ पर आप लोगों को दूसरे लोन एप्लीकेशन के बारे में बता दिया। अगर आप चाहते हैं कि मैं इसके ऊपर वीडियो बनाऊँ, लोन कैसे लेना है, तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, मैं इसके ऊपर भी वीडियो बना दूंगा, ठीक है ना। अब बात कर लेते हैं हमारे लिस्ट के तीसरे एप्लीकेशन के बारे में, जिसका नाम है पेशेंस। जी हाँ, पेशेंस, पेशेंस समझ रहे हो ना, कौन सा पेशेंस, मरीज वाला पेशेंस नहीं। तो यहाँ पर इस पर क्लिक कर देना है। लोन एप्लीकेशन कैसे भैया, पे, पेशेंस पर्सनल loan app है, 3.6 स्टार की रिव्यू है, आ, रेटिंग है थोड़ी सी कम है मानता हूँ, लेकिन देखते हैं, ठीक है। एक लाख से ज़्यादा यहाँ पर रिव्यूज़ मिले हुए हमें। बात करें डाउनलोड्स की, यानी भरोसा कितने लोगों का है, तो यहाँ पर एक करोड़ प्लस यहाँ पर डाउनलोड्स है। जी हाँ, आप यहाँ पर देख सकते हैं एक करोड़ प्लस यहाँ पर डाउनलोड्स हैं, ठीक है ना। अब यहाँ पर नीचे की तरफ आते हैं अबाउट दिस ऐप पे, जिससे हम यहाँ पर इसके बारे में कुछ गहराइयों में जाएंगे, थोड़ी सटीक जानकारी लेंगे, जिससे आपको काफ़ी ज़्यादा आसानी होगी। अबाउट दिस ऐप पे क्लिक कर दिया। बात करें एप्लीकेशन की, तो यहाँ पर get personal loan in India from five thousand to five lakh by PaySense loan app India. मतलब कि आप यहाँ से लोन लेते हो तो आप यहाँ से पाँच हज़ार रुपये से लेकर पाँच लाख रुपये तक का लोन ले सकते हो, ठीक है। सौ लाख से भी ज़्यादा यहाँ पर आप कह सकते हैं। यहाँ पर आप देखिए कि over hundred lakh app install and three lakh happy customer, मतलब कि एक करोड़ से भी ज़्यादा यहाँ पर इसके डाउनलोड्स हैं और तीन लाख से भी ज़्यादा इसके हैप्पी कस्टमर्स हैं, ये ऐसा कह रहे हैं, लेकिन कुछ डाटा समझ नहीं आता मुझे इनका, ठीक है ना। अब बात कर लेते हैं यहाँ से बिल्कुल ज़रूरी ज़रूरी बातें, जैसे कि मैं यहाँ पर रिप्रेजेंटेटिव एग्जांपल देता हूँ आपको, मतलब कि अगर आप यहाँ से लोन लेते हो तो आपको कैसे क्या करना पड़ेगा, ये सब मैं आपको बिल्कुल अच्छे से बता देता हूँ, ठीक है ना। मान लीजिए हम यहाँ पर पेशेंस एप्लीकेशन से एक लाख रुपये का लोन लेते हैं, ठीक है, एक लाख रुपये का हम यहाँ पर लोन लेते हैं, टेनवर चौबीस महीने यानी एक साल आ, दो साल के लिए सॉरी, हम यहाँ पर एक लाख रुपये का लोन लेते हैं। A P R twenty seven point eight one percent होगी। इक्विवेलेंट मंथली इंटरेस्ट यानी हर महीने का जो ब्याज हमें कितना देना पड़ेगा, दो परसेंट, यानी साल का आप कह सकते हैं चौबीस परसेंट का इंटरेस्ट हमें यहाँ पर देना पड़ेगा। प्रोसेसिंग फीस डायरेक्टली यहाँ पर तीन हज़ार मांगी जा रही है, तो थोड़ी सी मुझे ज़्यादा लग रही है, ठीक है। इंटरेस्ट यहाँ पर छब्बीस हज़ार आठ सौ इक्यानवे रुपये लग जाएंगे, ई एम आई बावन सौ सतासी रुपये, टोटल रीपेमेंट अमाउंट एक लाख छब्बीस हज़ार आठ सौ अठासी। मतलब कि अगर आप यहाँ पर PaySense app personal loan app से एक साल के लिए आ, दो साल के लिए एक लाख रुपए का लोन लेते हो, मतलब दो साल के लिए अगर आप एक लाख रुपए का लोन लेते हो तो आपके बैंक अकाउंट, तो आपको यहाँ पर एक लाख छब्बीस हज़ार आठ सौ अठासी रुपये वापस करने पड़ेंगे दो साल के बाद। समझ आ गया आप लोगों को बिल्कुल अच्छी तरीके से। तो यहाँ पर भी अगर आप चाहते हो कि मैं पेसेंस लोन एप्लीकेशन के बारे में वीडियो बनाऊं कि आप यहाँ से लोन किस तरीके से ले सकते हैं, तो आप कमेंट कर देना, मैं इसके ऊपर भी वीडियो बना दूंगा, ठीक है ना। अब बात कर लेते हैं हमारे लिस्ट के चौथे एप्लीकेशन के बारे में, जिसका नाम है इनक्रेड। जी हाँ, इनक्रेड एप्लीकेशन का नाम है, यहाँ पर आप देख सकते हैं।
बात करें यहाँ पर इसकी रेटिंग की तो 4.3 स्टार भैया इनक्रेड लोन एप्लीकेशन की रेटिंग है। चौंतीस हज़ार से भी ज़्यादा यहाँ पर रिव्यूज़ हैं, ठीक है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर डाउनलोड्स की, तो यहाँ पर 10 लाख से भी ज़्यादा लोगों का भरोसा है, यानी 10 लाख लोग यहाँ पर इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर चुके हैं। समझ आ गया आप लोग को। अब भैया इसकी थोड़ी सी गहराई में घुसते हैं, थोड़ी सी आप कह सकते हैं ना कि डिटेल लेते हैं अच्छे से। तो हमें यहाँ पर सिंपली अबाउट दिस ऐप पे क्लिक कर देना, ठीक है। अबाउट दिस ऐप पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं manage your credit loan account, मतलब कि भैया ये लोन एप्लीकेशन है, ठीक है। अब यहाँ पर कुछ फीस एंड चार्जेस बता देता हूँ। We offer personally loan from fifty thousand to seven point five lakh यानी seven and half lakh basis eligibility, मतलब कि ये लोन एप्लीकेशन यानी इनक्रेड लोन आपको यहाँ पर पचास हज़ार रुपये मिनिमम से लेकर साढ़े सात लाख रुपये मैक्सिमम तक का लोन प्रोवाइड कराते हैं। समझ आ गया आप लोग को। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं repayment tenure range from minimum twelve month to three sixty days, यानी आप यहाँ पर बारह महीनों से लेकर एक साल तक का यहाँ पर आप लोन वापस कर सकते हैं, मतलब बारह महीने एक साल, अपना सेम ही चीज़ होगी ना, ठीक है। अब यहाँ पर आप देखिए, अब यहाँ पर आप देखिए एपीआर यहाँ पर इन्हें थर्टी सिक्स परसेंट का मिलेगा, ठीक है। अब यहाँ पर आप देखिए, मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। यहाँ पर द मैक्सिमम इंटरेस्ट रेट हमारा होगा 36%, यानी जो मैक्सिमम यहाँ पर ब्याज होगा ना वो 36% का होगा, ठीक है। अब यहाँ पर मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ कि अगर आप यहाँ से लोन लेते हो तो आपको कैसे क्या सिस्टम बैठेगा, कैसे क्या होगा, ठीक है। तो मान लीजिए हम यहाँ पर इनक्रेड एप्लीकेशन से एक लाख रुपए का लोन लेते हैं, मैक्सिमम एनुअल परसेंटेज रेट यानी एपीआर होगा हमारा 21% का, टेनवर छत्तीस महीने यानी हम ए, तीन साल बाद इस लोन एप्लीकेशन लोन को वापस करेंगे। ऊपर थोड़ी सी मिस्टेक हो गई टेनवर बोलने में, तो उसे थोड़ा सा मैनेज कर लेना, ठीक है, आपको दिख तो रहा ही होगा। प्रोसेसिंग फीस हमारी यहाँ पर एक लाख के लोन पे पैंतीस सौ चालीस रुपये लगेगी। डिसबर्स अमाउंट प्रोसेसिंग फीस यानी एक लाख रुपए हमारा माइनस पैंतीस सौ चालीस रुपये यानी बैंक अकाउंट में कितने आएंगे, छियानवे हज़ार चार सौ साठ रुपये आएंगे। ई एम आई सैंतीस सौ अड़सठ रुपये बनेगी। इंटरेस्ट पैंतीस हज़ार छः सौ अड़तालीस रुपये बनेंगे। कितने साल के लिए, तीन साल के लिए, ठीक है ना। अब बात कर ले यहाँ पर total cost of loan principal disbursed amount in plus interest rate plus processing fees यानी छियानवे हज़ार छः सौ चालीस प्लस पैंतीस हज़ार छः सौ अड़तालीस प्लस पैंतीस सौ चालीस इज इक्वल टू एक लाख पैंतीस हज़ार छः सौ अड़तालीस, मतलब कि total amount pay in thirty six month is एक लाख पैंतीस हज़ार छः सौ अड़तालीस। मतलब कि अगर हम यहाँ से इनक्रेड एप्लीकेशन से तीन साल के लिए एक लाख रुपए का लोन लेते हैं तो हमें तीन साल बाद यहाँ पर एक लाख पैंतीस हज़ार छः सौ अड़तालीस रुपये वापस करने पड़ेंगे, भरने पड़ेंगे। तो इनक्रेड एप्लीकेशन के बारे में मैंने पूरी की पूरी आप लोगों को जानकारी दे दी। अगर आपके मन में कोई डाउट क्वेश्चन हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ लेना, मैं आपको अच्छे से बता दूंगा। बाकी अगर आप चाहते हैं कि इसके ऊपर भी मैं वीडियो बनाऊं कि इनक्रेड से लोन कैसे लेते हैं तो आप कमेंट कर देना, मैं बना दूंगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर मैंने अपने लिस्ट के तीन चार एप्लीकेशन के बारे में आपको बता दिया। अब बात कर लेते हैं पांचवें एप्लीकेशन के बारे में। तो पांचवा एप्लीकेशन भी काफ़ी ज़्यादा फेमस एप्लीकेशन है, यहाँ पर आप देख सकते हैं L N T by Planet. जी हाँ, L N T finance planet loan app, जिसकी बात करें रेटिंग की तो यहाँ पर 4.4 स्टार की रेटिंग है। बात करें रिव्यूज़ की तो यहाँ पर अट्ठासी हज़ार से भी ज़्यादा रिव्यूज़ हमें देखने को मिलते हैं, ठीक है ना। बात करें यहाँ पर इनके डाउनलोड्स की तो यहाँ पर 50 लाख से भी ज़्यादा यहाँ पर डाउनलोड्स हमें देखने को मिल जाते हैं, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर आप कह सकते हैं ना कुछ गहराई के बारे में, कुछ इनकी आप कह सकते हैं डीपेस्ट जानकारी ले लेते हैं थोड़ी। अबाउट दिस ऐप नीचे हमें यहाँ पर ऑप्शन मिलता है, इस पर सिंपली हमें क्लिक कर देना है। अब इस पर जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखिए किस तरीके का एप्लीकेशन है। Finance app for instant personal loan, home loan, bike loan and EMI payment. मतलब आपको यहाँ पर पर्सनल लोन तो मिलता है, आपको यहाँ पर होम लोन भी मिलेगा, बाइक लोन भी मिलेगा और ईएमआई पेमेंट्स का भी कर सकते हो आप यहाँ से, ठीक है। अब यहाँ पर इसकी कुछ आप कह सकते हैं खूबियाँ जान लेते हैं, हाईलाइट्स जान लेते हैं। Highlights of our personal loan services. Highlight क्या है कि आप यहाँ से पचास हज़ार रुपये से लेकर पच्चीस लाख रुपए तक का लोन ले सकते हो। जी हाँ, L N T finance by Planet application से आप यहाँ पर पचास हज़ार से लेकर पच्चीस लाख रुपए तक का लोन ले सकते हो। जो भी आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है ये उसके ऊपर डिपेंड करता है। अब बात करते हैं रीपेमेंट टेन्योर की, यानी में वापस कितना करना है, तो twelve months minimum to sixty month maximum, यानी एक साल से लेकर आप यहाँ पर पाँच साल तक, जी हाँ ट्वेल्व फाइव या सिक्सटी, आप यहाँ पर पाँच साल तक का लोन ले सकते हैं। पाँच साल मतलब आप एक साल से लेकर पाँच साल तक के टाइम में आपको वापस करने का टाइम मिल जाएगा, भर सकते हैं। समझ आ गया आप लोगों को। एनुअल परसेंटेज रेट यानी एपीआर कितना है, ten point five percent to twenty six percent reducing, यानी कम बढ़ता, यहाँ पर बढ़ोतरी घटोतरी होती रहती है। तो आप यहाँ पर मिनिमम टेन पॉइंट फाइव परसेंट लेके चलिए और maximum twenty six percent. Processing fees यहाँ पर zero percent to three percent, यानी कभी कभी जीरो परसेंट कभी कभी थ्री परसेंट वेरी करता है बीच में। अब मैं आपको एग्जांपल देता हूँ कि अगर आप यहाँ पर लोन लेते हो तो आपको कैसे क्या सिस्टम बैठेगा, क्या होगा। मान लीजिए हम यहाँ पर दस लाख रुपए का लोन लेते हैं, यहाँ से एल एन टी एप्लीकेशन से, L N T finance by Planet application से हम यहाँ पर दस लाख का लोन लेते हैं with the interest rate of twelve percent per annum, जो कि कम ज़्यादा होता रहता है। अड़तालीस महीने में हम वापस करेंगे, यानी चार साल में वापस करेंगे। प्रोसेसिंग फीस सीधी सीधी दो परसेंट यानी बीस हज़ार रुपये हमें लग जाएगी दस लाख का लोन लेने पे। और यहाँ पर ब्रोक पीरियड चार्ज यानी बीपीसी zero point seven percent flat यानी सात हज़ार रुपये बीपीसी लग जाएगा, ठीक है। अब बात करें नेट डिसबर्समेंट अमाउंट की, यानी बैंक अकाउंट में कितना पैसा आएगा, तो यहाँ पर नौ लाख अस्सी हज़ार रुपये हमारे बैंक अकाउंट में आएंगे अगर हम यहाँ पर दस हज़ार दस लाख रुपये का लोन लेते हैं तो। एस्टिमेटेड ई एम आई सत्ताईस हज़ार दो सौ पच्चीस रुपये बनेगी। सब कुछ समझ आ गया आप लोगों को L N T by finance Planet application के बारे में, लोन ऐप के बारे में। अगर आपके उनमें कोई डाउट क्वेश्चन हो तो एक बार मुझसे पूछ लेना कमेंट बॉक्स में कमेंट करके, मैं सब कुछ आपको बिल्कुल अच्छी तरीके से एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा और कर दूंगा। बाकी अगर आप चाहते हैं कि एल एन टी एप्लीकेशन से मैं आपको लोन लेके दिखाऊं तो एक कमेंट कर देना, जल्दी ही लोन प्रोसेस की वीडियो भी ला दूंगा। तो बाकी आज की इस वीडियो में बस इतना ही। सभी एप्लीकेशंस का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। धन्यवाद दोस्तों।